नमस्कार, आप देख रहे हैं VatsUvaach और मैं हूं Mukesh Vats. फ्रेंड्स, 18 सितंबर के सुबह सुबह एक चंद्र ग्रहण लगने जा रहा है। ये एक पूर्ण चंद्र ग्रहण नहीं है और भारत में दृष्ट भी नहीं है, लेकिन जब कोई खगोलीय घटना घटती है और उसमें भी ग्रहण के जैसी एक महत्वपूर्ण घटना, तो विश्व के हर स्थान पर कुछ न कुछ प्रभाव पड़ता है। कहीं ज्यादा पड़ता है, कहीं कम पड़ता है। आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा कि हर राशि एवं हर लग्न वालों को इस ग्रहण में किन चीजों से सावधान रहना चाहिए, उनके लिए प्रेडिक्शंस क्या हैं और वो कौन से सरल उपाय वो कर सकते हैं जिससे कि वो इस ग्रहण के दुष्प्रभावों से बच सके। तो ये एक महत्वपूर्ण वीडियो है, इसको अंतिम तक अवश्य देखिएगा। मेरे कंटेंट यदि आपको अच्छे लगते हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बगल के बेल आइकन को दबा लीजिएगा। तो चलिए हम लोग शुरू करते हैं। फ्रेंड्स, सबसे पहले तो 18 सितंबर को जो चंद्र ग्रहण लगेगा, इससे संबंधित एक वीडियो मैं आप लोगों को ऑलरेडी आज से 5 दिन पहले दे चुका हूं और उस वीडियो में मैंने ग्रहण से संबंधित कुछ आवश्यक चीजें आप लोगों को बताई हैं। मंडेन लेवल पर वैश्विक व्यवस्था में इसके क्या प्रभाव होंगे, कौन से इंडस्ट्रीज इससे प्रभावित होंगे, हमारे व्यक्तिगत जीवन पर क्या प्रभाव होगा, किन चीज़ों से हम लोगों को सावधान रहना चाहिए, इन सभी चीज़ों के बारे में मैंने उस वीडियो में बताया है। तो उस वीडियो को यदि आपने नहीं देखा है तो उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, उसको एक बार आप लोग अवश्य देखिएगा। छोटा सा वीडियो है वो, लेकिन महत्वपूर्ण वीडियो है। आज के वीडियो में हम सिर्फ और सिर्फ इस बात की चर्चा करेंगे कि हर राशि एवं हर लग्न वालों पर इस ग्रहण का क्या असर होगा। तो चलिए हम लोग सबसे पहले मेष से शुरू करते हैं। मेष राशि या लग्न वालों के लिए फ्रेंड्स, ये एक्लिप्स जो है ये उनके ट्वेल्थ हाउस में लग रहा है। ट्वेल्थ हाउस में ग्रहण लग रहा है तो सबसे पहला चीज जिस पर ध्यान रखना है वो है अपने स्वास्थ्य पर ध्यान रखना है। इस समय में घरेलू सुखों में कुछ कमी आ सकती है। क्यों ऐसा होगा? क्योंकि आपके फोर्थ हाउस के लॉर्ड पर ग्रहण लग रहा है।
एक असुरक्षा की भावना से आप ग्रसित इस समय में रह सकते हैं। मानसिक तनाव बढ़ सकता है और इसके वजह से नींद वगैरह में परेशानी आ सकती है। कुछ लोगों को अपने लिए या अपने परिवार के लोगों के लिए हॉस्पिटलों का भी चक्कर लगाना पड़ सकता है। अत्यधिक खर्चे इस समय में हो सकते हैं। ट्वेल्थ हाउस खर्चों का भी होता है, तो इम्पल्सिव बाइंग से बचिएगा। कहीं मार्केट में निकले, कुछ अच्छा दिखा, बिना कोई प्लानिंग के खरीद लिए और बाद में पछताना, ये सभी चीजें हो सकती हैं। रेमेडी में जितना रिलैक्स्ड रहने का कोशिश कीजिएगा उतना अच्छा होगा। मेडिटेशन करना चाहिए। ग्रहण के बाद कुछ अन्न दान करना चाहिए। ट्वेल्थ हाउस में ग्रहण है, ट्वेल्थ हाउस लॉसेस का हाउस होता है। अपना लॉस खुद से कीजिए, थोड़ा चैरिटी कीजिए और एकांतवास, ये सब रेमेडीज करेंगे और हनुमान जी की पूजा करते रहेंगे तो आप बिल्कुल ठीक रहेंगे। vrishabha यानी कि taurus वालों के लिए ये ग्रहण आपके एलेवेंथ हाउस में लग रहा है और आपके थर्ड लॉर्ड पर ग्रहण लग रहा है। फ्रेंड्स, यदि आपका vrishabha राशि या लग्न है तो इस समय में अपने मित्रों से आपको सावधानी रखनी चाहिए। आप यदि किसी भी नेटवर्क मार्केटिंग के फील्ड में हैं या कोई ऐसा काम करते हैं जिसमें अलग-अलग नेटवर्क्स के बीच में आपको कोऑर्डिनेशन वगैरह करना पड़ता है, तो आप लोगों को इस समय में अपने काम में परेशानी का अनुभव हो सकता है। एलेवेंथ हाउस में ग्रहण लग रहा है, यानी कि लाभ भाव में ग्रहण लग रहा है। आमदनी के संसाधनों पर कुछ दबाव का अनुभव कर सकते हैं। एलेवेंथ हाउस सिक्स्थ से सिक्स्थ होता है। स्वास्थ्य का ध्यान रखना चाहिए, खास करके पैरों वगैरह में कुछ परेशानी हो सकती है। थर्ड हाउस के लॉर्ड पर ग्रहण लग रहा है, तो कोई भी नया काम ग्रहण के आसपास शुरू नहीं करना चाहिए। किसी भी झगड़ा झंझट या डिस्प्यूट्स में इस समय में नहीं पड़ना चाहिए, बचना चाहिए। सबसे ज़्यादा ग्रहण से एक सप्ताह पहले और एक सप्ताह बाद तक सावधान रहने की आवश्यकता है। वैसे ग्रहण से पंद्रह दिन तक सावधानी तो रखनी ही चाहिए। इस समय में विदेश संबंधित मामलों में भी कुछ परेशानियां आपको आ सकती हैं। हो सकता है दूर के स्थानों से कुछ अच्छे समाचार प्राप्त ना हो। आपके वाहन में इस समय में दिक्कत हो सकती है। ग्रहण जिस दिन लगेगा उस दिन शुक्र भी केतु के साथ होंगे, आपके लग्न लॉर्ड हैं, तो स्वास्थ्य का ध्यान रखना चाहिए। आप लोगों को रेमेडी क्या करना चाहिए, ग्रहण के बाद यानी कि 18 तारीख को स्नान वगैरह करके कुछ अन्नदान किसी नीडी व्यक्ति को कीजिए और दूसरा देवी की पूजा अवश्य कीजिए। इन रेमेडीज़ को करेंगे तो आप बिल्कुल ठीक रहेंगे। मिथुन यानी कि gemini वालों के लिए ये ग्रहण आप लोगों के लिए टेंथ हाउस में लग रहा है। फ्रेंड्स, टेंथ हाउस का मतलब कैरियर का हाउस। आप जो भी काम करते हो, ग्रहण के आसपास काम से संबंधित कोई भी आवश्यक या महत्वपूर्ण निर्णय यदि नहीं लीजिएगा तो अच्छा रहेगा। आपके सेकंड हाउस के लॉर्ड पर ग्रहण आपके टेंथ हाउस में लग रहा है। वर्क प्लेस पर अपनी वाणी का बड़ा ध्यान रखिएगा, नहीं तो इसके वजह से आपको परेशानी हो सकती है। टेंथ हाउस में ग्रहण लगने का मतलब है सरकारी पक्ष, गवर्नमेंट की तरफ से या आपके अथॉरिटीज़ के तरफ से इस समय में कुछ परेशानियां हो सकती हैं, कुछ इश्यूज क्रिएट हो सकते हैं। पेशेंटली उसको हैंडल करना चाहिए, रिएक्ट नहीं करना चाहिए। बैकबोन और घुटनों की समस्याएं कुछ लोगों को हो सकती हैं और कुछ लोगों के पिताजी को भी इस समय में समस्याएं हो सकती है, इसका ध्यान रखिएगा। रेमेडी क्या करना चाहिए, ग्रहण के बाद आप लोगों को भी कुछ चीज़ें दान करनी चाहिए नीडी लोगों को। अन्नदान सबसे अच्छा माना जाता है। और आपका यदि मिथुन राशि या मिथुन लगन है तो आप लोगों को गणेश जी के मंत्रों की चैंटिंग करनी चाहिए, थोड़ा मेडिटेशन करना चाहिए। ये सब करेंगे तो आप बिल्कुल ठीक रहेंगे। karka यानी कि cancer, karka राशि वालों के लिए ये ग्रहण आप लोगों के नाइन्थ हाउस में लग रहा है। फ्रेंड्स, आप लोगों के लिए स्थिति ये है कि आपके लग्न, आपकी राशि के लॉर्ड पर तो ग्रहण लग ही रहा है, आपके भाग्य भाव में ग्रहण लग रहा है। तो एक तो एनर्जी की कमी रहेगी, दूसरे आपको ऐसा लगेगा कि आपका भाग्य आपको साथ नहीं दे रहा है, अड़चने बार-बार आ रही है। इमोशनली थोड़ा सा आप इस समय में डाउन फील करेंगे और बहुत सारी छोटी-छोटी परेशानियां आएंगी जिसके वजह से मन जो आपका है वो खुश नहीं रहेगा, खिन्न रहेगा और नेगेटिविटी थोड़ी सी ज़्यादा हो सकती है, एक असुरक्षा की भावना हो सकती है। चूँकि लग्न राशि के लॉर्ड पर ग्रहण लग रहा है इसलिए स्वास्थ्य में भी कमी आ सकती है। ग्रहण के आसपास आप लोगों को कोई भी महत्वपूर्ण निर्णय लेने से बचना चाहिए।
आप यदि उच्च शिक्षा में हैं या फिर विदेशों में अपने घर से दूर रहते हैं, आप पब्लिशिंग के फील्ड में हैं, धर्म के फील्ड में हैं, आध्यात्म के फील्ड में हैं, तो आप लोगों को थोड़ी सी ज़्यादा सावधानी रखनी होगी। कुछ लोगों के पिता को भी इस समय में समस्याएं आ सकती हैं। ग्रहण का समय निकाल लीजिए। ग्रहण के बाद कुछ लोगों को ऐसा भी हो सकता है कि दूर के स्थानों से अच्छे समाचारों की प्राप्ति हो, इसलिए हर चीज़ नेगेटिव नहीं है। ग्रहण के बाद 18 तारीख को सुबह में स्नान वगैरह करके कुछ दान अवश्य कीजिए। और चंद्रमा पर ग्रहण लग रहा है, इसलिए भगवान शिव के किसी भी मंत्र की चैंटिंग यदि आप करते हैं तो ये बहुत अच्छा रेमेडी का काम करेगा। सिंह यानी कि leo वालों के लिए ये ग्रहण आप लोगों के लिए एट्थ हाउस में लग रहा है। फ्रेंड्स, सबसे पहले आपके एट्थ हाउस में ग्रहण लगेगा 18 सितंबर को, और फिर 2 अक्टूबर को आपके सेकंड हाउस में ग्रहण लगेगा। ग्रहण के आसपास और ग्रहण के बाद भी अपने स्वास्थ्य का बहुत ध्यान रखिएगा। वाहन वगैरह यदि चलाते हैं तो ध्यान से चलाइएगा, या रोड पर भी आप चलते हैं तो सावधानी रखनी चाहिए, चोट वगैरह लगने की संभावनाएं ज़्यादा रहेंगी। एट्थ और सेकंड का एक्सिस है तो फाइनेंशियल रिस्क वगैरह नहीं लेना चाहिए, और ख़ास करके यदि आप शेयर मार्केट वगैरह में इन्वॉल्व हैं तो बहुत सावधानी से ट्रेडिंग करनी चाहिए। 18 तारीख को, 17 तारीख को तो बहुत सावधानी रखनी चाहिए, और इन जनरल 7 दिन तक तो रखनी ही चाहिए। इस समय में किसी भी पहाड़ी रास्ते पर या किसी दुर्गम रास्ते पर ट्रैवल करने से बचना चाहिए, या यदि ट्रैवल करना पड़ जाए तो सारी सावधानी इस समय में अवश्य रखिएगा। एट्थ में ग्रहण लग रहा है तो चरित्र का ध्यान रखना चाहिए, बदनामी वाले स्थानों से दूर रहना चाहिए, और अपने जीवन साथी या फिर अपने बिजनेस पार्टनर्स के साथ जो आपका संवाद है, डायलॉग है, उस पर बहुत ध्यान रखना होगा। कुछ ऐसा चीज़ मत बोल दीजिएगा कि आपको बाद में कष्ट हो जाए। रेमेडीज़ क्या करना चाहिए? सूर्य मंत्र daily पढ़िए, ग्रहण के बाद कुछ फूड डोनेशन कीजिए और भगवान विष्णु की उपासना, इन चीज़ों को आप यदि करते रहेंगे तो बिल्कुल ठीक रहेंगे। kanya यानी कि virgo वालों के लिए ये ग्रहण आपके सेवेंथ हाउस में लग रहा है। फ्रेंड्स, सेवेंथ हाउस में ग्रहण लग रहा है, इसका मतलब अपने बिजनेस पार्टनर्स और आपके स्पाउस, इन लोगों के साथ कुछ परेशानी हो सकती है या इन लोगों के वजह से आपको कुछ परेशानी हो सकती है। इन जनरल अपने स्पाउस के स्वास्थ्य का इस समय में ध्यान रखना चाहिए। कुछ लोगों का यदि विवाह वगैरह की बातचीत चल रही है तो ग्रहण के आसपास कोई भी परमानेंट डिसीजन लेने से बचना चाहिए। जिन लोगों का पहले से कोई केस मुकदमा चला रहा है, ग्रहण के आसपास देखिएगा उस केस मुकदमे से संबंधित परेशानियां कुछ बढ़ सकती हैं। और वैसे भी डिस्प्यूटेड प्लेसेस से, जहां भी विवाद हो वहां से दूर रहना चाहिए। जो लोग भी अपने जन्म स्थान से दूर रहते हैं उन लोगों को इस समय में कष्ट की संभावना ज़्यादा है। सेवेंथ हाउस में जब ग्रहण लग रहा है तो ऑपोजिट सेक्स से थोड़ा सा सावधानी रखिएगा, अपने चरित्र का ध्यान रखिएगा। रेमेडीज में क्या करना चाहिए? भगवान गणेश की उपासना करनी चाहिए। ग्रहण के बाद कुछ फूड डोनेशन करना चाहिए। गायों की सेवा यदि करते हैं, हरा चारा खिलाते हैं तो ये भी एक बहुत अच्छा रेमेडी है। tula यानी कि libra, tula राशि या लग्न वालों के लिए ये ग्रहण आपके सिक्स्थ हाउस में लग रहा है। फ्रेंड, सिक्स्थ हाउस में ग्रहण लगे तो बहुत बुरा नहीं होता है, लेकिन आप स्पेसिफिकली देखिएगा तो ये ग्रहण आपके टेंथ लॉर्ड पर लग रहा है और पंद्रह दिन के बाद आपके एलेवेंथ लॉर्ड पर ग्रहण लगेगा। तो काम काज के मामले में ये बहुत अच्छा नहीं हो सकता है। काम से संबंधित कोई भी इंपॉर्टेंट डिसीजन मत लीजिएगा, खास करके ग्रहण के आसपास। डिसीजन यदि लेना भी पड़ जाए तो इम्पल्स में मत लीजिएगा, काफी सोच समझ कर लीजिएगा। आपका daily रूटीन प्रभावित हो सकता है, daily रूटीन को फॉलो करने में आपको दिक्कतें हो सकती हैं और इसके वजह से क्या होगा, काम वगैरह आपका पेंडिंग होता चला जाएगा, कष्ट होगा। आपके नीचे काम करने वाले लोगों से आपको परेशानी हो सकती है। सडनली देखिएगा ऑफिस में आपसे नीचे काम करने वाले लोगों का एब्सेंटिज्म बढ़ सकता है या और भी किसी तरीके की परेशानी हो सकती है और इसके वजह से काम में आपको दिक्कतें आ सकती हैं। आपके घर पर यदि कोई पालतू जानवर है, आपके पेट्स हैं, तो उनको दिक्कतें हो सकती हैं, उनका स्वास्थ्य खराब हो जाए और उसके वजह से आपको परेशानी हो। इन चीज़ों का ध्यान रखना पड़ेगा। जो लोग स्टूडेंट्स हैं और ख़ास करके वैसे स्टूडेंट्स जो कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम में बैठने जा रहे हैं, उन लोगों को फोकस बनाकर रखना होगा, फोकस में कमी आ सकती है।
सिक्स्थ हाउस में ग्रहण लग रहा है तो धारदार चीजों से, चोरी से, इन सभी चीजों की परेशानी कुछ लोगों को हो सकती है। आग से, तो आग, वेपन्स, थेफ्ट, इन सभी चीजों से बचना चाहिए। आप लोगों को क्या करना चाहिए? चैरिटी के अलावे, अन्नदान के अलावे माँ भगवती की उपासना यदि करेंगे तो इस ग्रहण का बुरा प्रभाव आप लोगों पर नहीं पड़ेगा। vrishchika यानी कि scorpio, vrishchika राशि या लगन वालों के लिए चंद्रमा एक इंपॉर्टेंट प्लैनेट है, आपके भाग्य भाव के स्वामी हैं और आपके फिफ्थ हाउस पर, बुद्धि विवेक के हाउस पर उन पर ग्रहण लग रहा है। फ्रेंड्स, भाग्य भाव के स्वामी पर ग्रहण लगे अच्छा नहीं है, और उसमें भी बुद्धि और विवेक के हाउस में ग्रहण लगे, ये बिल्कुल अच्छा नहीं है। क्या हो सकता है? आपके निर्णय गलत हो सकते हैं, गलत आइडियाज और गलत एडवाइस के शिकार हो सकते हैं, इसका ध्यान रखिएगा। फाइनेंशियल रिस्क, स्पेकुलेशन, गैम्बलिंग, इससे बचना चाहिए। वैसे सभी लोग जो लोग शिक्षा के क्षेत्र से जुड़े हुए हैं, म्यूजिक के क्षेत्र से जुड़े हुए हैं, drama, cinema, musical concert, share market, इन सभी क्षेत्रों से जुड़े हुए लोगों को इस समय में विशेष सावधानी रखनी होगी। आप यदि स्त्री हैं और आपका कोई प्रेमी है, या आप पुरुष हैं और आपकी कोई प्रेयसी है, तो उनके साथ आपके संबंधों में दरार आ सकती है या फिर उनको कुछ परेशानियां हो सकती है, इसका ध्यान रखिएगा। आपके यदि बच्चे बड़े हैं तो आपके बच्चों को परेशानी हो सकती है। प्रेग्नेंट महिलाओं को भी इस समय में अधिक सावधानी रखनी होगी क्योंकि फिफ्थ हाउस में ग्रहण लग रहा है। हेल्थ के मामले में कुछ लोगों को डाइजेशन वगैरह का समस्या हो सकता है और जिनको भी हार्ट इश्यूज वगैरह हैं उनको भी इस समय में सावधानी रखनी होगी। रेमेडी आप लोगों को क्या करना चाहिए? मेडिटेशन, अन्नदान और भगवान शिव के मंत्रों की चैंटिंग। यदि आप ये करते रहेंगे तो आप बिल्कुल ठीक रहेंगे। धनु यानी कि sagittarius, धनु राशि या लगन वालों के लिए ये ग्रहण आपके फोर्थ हाउस में लग रहा है और आपके एट्थ हाउस के लॉर्ड पर ग्रहण लग रहा है। फ्रेंड्स, एट्थ हाउस के लॉर्ड का फोर्थ हाउस में एक्लिप्स्ड होना एक असुरक्षा की भावना से आपको ग्रसित कर सकता है, जिसको कहते हैं ना अकारण भय, बिना कोई रीजन के एंजाइटी और टेंशन्स आपके बहुत ज्यादा रहेंगे, बहुत ज्यादा सोचेंगे, छोटे-छोटे चीजों से डरेंगे। एट्थ हाउस के लॉर्ड पर ग्रहण फोर्थ में लग रहा है। घर से संबंधित कुछ निर्णय हो सकता है आपको लेना पड़ जाए। वैसे तो ग्रहण के आसपास इससे बचना चाहिए। यदि निर्णय ले भी रहे हैं तो सावधानी पूर्वक अपने परिवार के लोगों से राय मशवरा करके फिर लीजिएगा। आपके माता जी को इस समय में थोड़ी सी, खास करके उनका स्वास्थ्य वगैरह ऊपर नीचे हो सकता है, इसका ध्यान रखिएगा। जो भी टेन प्लस टू लेवल तक के स्टूडेंट हैं उन लोगों का देखिएगा तो पढ़ाई से मन इस समय में थोड़ा सा दूर हो सकता है, ज़्यादा फोकस की आवश्यकता होगी। पानी वाले स्थानों से दूर रहना चाहिए, तालाब, नदी, समुद्र। तो गणपति विसर्जन वगैरह भी आ रहा है, ध्यान रखिएगा। और ऐसे स्थानों से दूर रहिएगा जहां कोई विवाद वगैरह हो रहा हो। आप लोगों को करना क्या चाहिए, मन को शांत रखने के लिए मेडिटेशन बहुत इंपॉर्टेंट है। चंद्र ग्रहण के बाद कुछ फूड डोनेशन जरूर कीजिए। फोर्थ हाउस नरिशमेंट का हाउस होता है। आप यदि किसी नीडी व्यक्ति को कुछ खाने के लिए देंगे तो ये बड़ा रेमेडी है। और मीन राशि में ग्रहण लग रहा है, आप ही के स्वामी हैं, भगवान विष्णु का कोई भी मंत्र, ओम नमो नारायणाय या ओम नमः भगवते वासुदेवाय, ये सब आप यदि करते रहेंगे तो बिल्कुल ठीक रहेंगे। मकर यानी कि capricorn, मकर राशि या लगन वालों के लिए ये ग्रहण आप लोगों के लिए थर्ड हाउस में लग रहा है और आपके सेवेंथ हाउस के लॉर्ड पर लग रहा है। सेवेंथ हाउस के लॉर्ड पर थर्ड हाउस में ग्रहण लगने का मतलब है यदि व्यवसाय में है तो कुछ हट कर करने के चक्कर में कोई गलत डिसीजन मत ले लीजिएगा। इसलिए ग्रहण के आसपास अच्छा रहेगा कि कोई नया चीज शुरू ना करें और लीक से हटकर काम करने का प्रयास तो बिल्कुल मत कीजिएगा, डिसीजंस गलत हो सकते हैं। थर्ड में ग्रहण लगने का मतलब है कि आप यदि किसी भी कम्युनिकेशन फील्ड में हैं तो बहुत सावधानी रखनी चाहिए। गलत चीज मुंह से निकलने का या लोगों के मिसअंडरस्टैंड करने के चांसेस बढ़ जाते हैं। तो कम्युनिकेशन से संबंधित किसी भी क्षेत्र में है, वैसे तो कम्युनिकेशन आजकल हर फील्ड में लगता है, लेकिन खास करके आप यदि मीडिया में हैं, जर्नलिस्ट हैं, कंटेंट क्रिएटर हैं, मोटिवेशनल स्पीकर हैं, वकील हैं, तो विशेष सावधानी रखनी होगी। थर्ड हाउस में ग्रहण लगने का एक और मतलब है कि अति बहादुरी से अपने आप को बचाइएगा, या दूसरे शब्दों में कहूं तो धृष्टता मत दिखाइएगा। अपने अंदर का जो वो एक लड़ने वाला जो और भिड़ने वाला जो एटीट्यूड है ना, उसको दबा कर रखिएगा, नहीं तो परेशानी हो सकती है। थर्ड हाउस में ग्रहण है फ्रेंड्स, एक एडवाइस मैं देना चाहूँगा, किसी भी धार्मिक उन्माद से, धार्मिक जुलूस से, किसी भी तरीके के धार्मिक बहस में इस समय में बिल्कुल भी मत पड़िएगा, तो ठीक रहेगा। रेमेडी क्या करना चाहिए? मेडिटेशन करना चाहिए, भगवान शिव के मंत्रों की चैंटिंग करनी चाहिए, कुछ चैरिटी खास करके अन्नदान करना चाहिए। यदि मकर राशि है आप लोगों का तो साढ़े साती का बिल्कुल अंतिम फेज है, हनुमान जी की पूजा भी बहुत अच्छा काम करेगी। कुंभ यानी कि aquarius वालों के लिए ये ग्रहण आपके सेकंड हाउस में लग रहा है और आपके सिक्स्थ हाउस के लॉर्ड पर लग रहा है। फ्रेंड्स, कुंभ राशि या लगन वालों को सेकंड हाउस में ग्रहण लगने का मतलब है कि अपने फाइनेंसेस का बहुत ध्यान रखना होगा और फाइनेंशियल डिसीजन जल्दीबाजी में बिल्कुल नहीं लेना है और ख़ास करके ग्रहण के आसपास तो बिल्कुल नहीं लेना है। न तो लोन लेने का प्रयास कीजिए, न किसी को पैसा दीजिए इस समय में, नहीं तो आगे दिक्कतें होंगी। अपने परिवार का और ख़ास करके आपके जो डिपेंडेंट्स हैं, आप पर जो आश्रित हैं, उन लोगों का ध्यान रखिएगा। अपने स्पीच का ध्यान रखिएगा, सेकंड हाउस स्पीच का भी होता है। अपने खान पान पर ध्यान रखिएगा, हो सकता है फूड पॉइजनिंग वगैरह हो जाए, गलत चीज़ खाएंगे। सिक्स्थ हाउस के भी लॉर्ड हैं चंद्रमा, गलत चीज़ें खा लेंगे, ज़रूरत से ज़्यादा खा लेंगे, स्वास्थ्य खराब होगा। इस समय में अपने दुश्मनों से भी सावधानी रखनी चाहिए। कुछ लोगों के कंपटीटर्स या दुश्मन इस समय में आप लोगों पर हावी होने का प्रयास कर सकते हैं। कुंभ वालों को बिना ज़्यादा कुछ सोचे समझे भगवान शिव की उपासना करनी चाहिए। ग्रहण के बाद थोड़ा फूड डोनेशन करना चाहिए। यदि राशि है आपका कुंभ तो इसका मतलब साढ़े साती का मेन फेज चल रहा है, तो हनुमान जी की पूजा इतना आप करते रहेंगे, बिल्कुल ठीक रहेंगे। मीन यानी कि Pisces, फ्रेंड्स मीन लग्न या मीन राशि वालों के लिए बिल्कुल लग्न में राशि में राहु हैं, यहीं पर चंद्र ग्रहण लगेगा। चंद्रमा कौन है? फिफ्थ हाउस के लॉर्ड है। फिफ्थ हाउस के लॉर्ड पर लग्न में ग्रहण लगना सबसे पहले तो इमोशनली बहुत ज़्यादा आपको अनस्टेबल टाइप का ये कर सकता है, मेंटल टेंशन्स, ज़्यादा रहेंगे और छोटी छोटी चीज़ों के वजह से। अब कोई छोटा सा पार्ट्स टूट गया, उसके वजह से पूरा काम रुक गया। यात्रा पर निकल रहे हैं, सडनली फ्लाइट कैंसिल हो गया, ट्रेन कैंसिल हो गया, गाड़ी में कोई खराबी आ गई, अनएक्सपेक्टेड परेशानियां, इंपॉर्टेंट काम है, स्टाफ ही नहीं आया, उसके घर पर कोई प्रॉब्लम हो गया। छोटी छोटी चीज़ें आपको परेशान कर सकती हैं और इसके वजह से क्या होगा, फ्रस्ट्रेशन, खीज, गुस्सा, मूड स्विंग्स। चंद्रमा पर लग्न में, राशि में जब लग रहा है ग्रहण, मूड स्विंग्स, तो यदि मूड स्विंग्स का आपका हिस्ट्री रहा है, डिप्रेशन का हिस्ट्री रहा है, तो बहुत सावधानी रखनी होगी इस समय में। स्वास्थ्य का बहुत ध्यान रखना होगा। फिफ्थ हाउस के लॉर्ड पर ग्रहण लग रहा है, बच्चों के साथ अनबन हो सकती है या आपके बच्चों को परेशानी हो सकती है। आपके घर में यदि प्रेग्नेंट महिलाएं हैं, सावधानी रखनी होगी। फिफ्थ हाउस के लॉर्ड पर ग्रहण है तो शेयर मार्केट वगैरह में डील करते हैं तो फाइनेंशियल रिस्क बिल्कुल मत लीजिएगा। और लग्न राशि पर ग्रहण लग रहा है तो ग्रहण के आसपास कोई भी महत्वपूर्ण निर्णय लेने से बचिएगा। चंद्र ग्रहण का प्रभाव वैसे भी बहुत ज़्यादा दिनों तक नहीं रहता है। करना क्या चाहिए, मन को रिलैक्स रखने के लिए मेडिटेशन बहुत इंपॉर्टेंट है। चंद्रमा पर ग्रहण लग रहा है, फूड डोनेशन बहुत इंपॉर्टेंट है। कुछ वस्त्र दान आप किसी गरीब व्यक्ति को कर सकते हैं। आपकी राशि आपके लगन में लग रहा है, भगवान विष्णु की उपासना बहुत काम करेगी। विष्णु सहस्त्रनाम आप सुन सकते हैं। यदि आपकी राशि मीन है तो साढ़े सात ही चल रहा है आप लोगों के ऊपर, आप हनुमान जी की पूजा कीजिए। ये सब चीज़ें आप यदि करते रहेंगे तो बहुत ज़्यादा टेंशन की बात नहीं है। तो ये था फ्रेंड्स बहुत ही संक्षेप में हर राशि हर लगन वालों पर 18 सितंबर का चंद्र ग्रहण किस तरीके का प्रभाव डाल सकता है, क्या संभावनाएं हैं और साथ ही कुछ सरल उपाय जिसको करके हम इसके दुष्प्रभावों से बच सकते हैं। इसका संपूर्ण ब्यौरा मैंने आप लोगों को आज के इस वीडियो में दिया। मुझे उम्मीद है आप लोगों को यह वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो इसको लाइक कीजिएगा और भी मित्रों के साथ, फैमिली मेंबर्स के साथ शेयर कीजिएगा। अपना प्यार, अपना आशीर्वाद इसी तरीके से मुझ पर बनाए रखिएगा। आज मैं अपनी वाणी को यहीं विराम देता हूं। फिर से मुलाकात होगी अगले वीडियो में किसी नए विषय के साथ। तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। हर हर महादेव, भारत माता की जय।